माना जाता है कि भगवान विश्णू जब चारो धाम पर बसे अपने धामों की आत्रा पर जाते हैं तो हिमाला की उची चोटियों पर बने अपने धाम बद्रिनात में सनान करते हैं पश्चिम में गुजरात के द्वारका में वस्त्र पहनते हैं पुरी में भोजन करते हैं और दक्षिर में रामेश्वरम में विश्राम करते हैं दौपर के बाद भगवान कृष्ण पुरी में निवास करने लगे और बन गये जग के नात जगनात पुरी का जगनात धाम चारो धामों में से एक है यहां भगवान जगननाथ बड़े भाई बलभद्र और बहन सुभद्रा के साथ बिराजते हैं हिंदुओं की प्राचीन और पवित्र साथ नगरियों में पुरी उडिसा राज्ज के समुद्रितर पर बसा हुआ है जगननाथ मंदर विष्णू के आठवे अवतार श्री कृष्ण को समर्पित है भारत के पूर्व में बंगाल की खाड़ी के पूर्वी छोर पर बसी पवित्र नगरी पूरी उडिसा की राजधानी भुवनिश्वर से थोड़ी दूरी पर है आज का उडिसा प्राचीनकाल में उतकल प्रदेश के नाम से जाना जाता था यहां देश की समर्द बंदर गाहें थी जहां जावा, सुमात्रा, इंडोनेशिया, थाइलेंड और अन्य कई देशों का इन ही बंदर गाय के रास्ते व्यापार होता था पुराणों में इसे धर्ती का वैकुंट कहा गया है, यह भगवान विष्णू के चार धामों में से एक है, इसे श्री क्षेत्र, श्री पुरुशोत्तम क्षेत्र, शाक्षेत्र, नीलांचल, नीलगिरी और श्री जगननाथ पूरी भी कहते हैं यहां लक्षमी पती विष्णू ने तरह तरह के लिलाए की थी, ब्रहम और सकंद पुराण के अनुसार यहां भगवान विष्णू पुरुशोत्तम नील माधाओं के रूप में अवतरित हुए और सबर जंजाती के परम पूजित देवता बन गए, सबर जंजाती के देव के अलावा ब्रहमण पुजारी भी हैं, जेश्च पूर्णिमा से आशार पूर्णिमा तक सबर जाती के दैतापती जगनात जी की सारी रीतियां करते हैं, पुराण के अनुसार नील गिरी में पुरुशोत्तम हरी की पूजा की जाती है, पुरुशोत्तम हरी को यहां भगवान राम का रूप माना गया है, सबसे प्राचीन मत्स पुराण में लिखा है कि पुल्शोत्तम क्षेत्र की देवी विमला है और यहां उनकी पूजा होती है, रामान के उत्तरा खंड के अनुसार भगवान रामन के भाई विभीशन को अपने एक्ष्वाक वंश के करने को कहा, आज भी पुरी के श्री मंदिर में विभीशन वंदापना की परंपरा कायम है, सकंद पुराण में पुरी धाम का भगोलिक वरणन मिलता है, सकंद पुराण के अनुसार पुरी एक दक्षिना वरती शंक की तरह है और यह पांच कोस यानी 16 किलोमीटर क्षेत्र में फैला है, माना जाता है कि इसका लगभग दो कोस क्षेत्र बंगाल की खाड़ी में डूब चुका है, इसका उदर है समुदर के सुनहरी रेत, जिसे महोद अधी का पवित्र जल धोता रहता है, सिर वाला क्षेत्र पश्चिम दिशा में है, जिसकी रक्षा महादेव करत था, तभी से यहाँ पर महादेव की ब्रहम रूप में पूजा करते हैं, शंक के तीसरे वृत में मा विमला और नाभी स्थल में भगवान जगनात रत सिहासन पर विराजमान हैं, आएट जानते हैं मंदिर का इतिहास, इस मंदिर का सबसे पहला प्रमाण महा भारत के वन प प्रमादेवक हैं जिन्हें देतापथी के नाम से जाना जाता है, ध्यान से सुनिएगा दोस्तों, राजाइंद्र द्यूम्न मालवा का राजा था, जिनके पिता का नाम भारत और माता का सुमती था, राजाइंद्र द्यूम्न को सपने में जगनात के दर्शन हुए थे, कहा निलांचल परवत की एक गुफा में मेरी एक मूर्ती है उसे निल माधव कहते हैं तुम एक मंदिर बनवा कर उसमें मेरी ये मूर्ती स्थापित कर दो राजा ने अपने सेवकों को निलांचल परवत की खोज में भेजा उसमें से एक ब्रहमर था विद्यापती उनके पास जरूर लोटेंगे बशर्ते की वो एक दिन उनके लिए विशाल मंदर बनवा दें। माधव की अनन्य भक्त सबर कभीले के मुखिया विश्व वसु की ही सहायता लेनी पड़ेगी सब उस वक्त हैरान रह गए जब विश्व वसु भारी भरकम लकडी को उठा कर मंदर तक ले आए अब बारी थी लकडी से भगवान की मूर्ति गढ़ने की राजा के कारीगरों न वे नील माधव की मूर्ति बना सकते हैं लेकिन साथ ही उन्होंने अपनी शर्त भी रखी कि वो 21 दिन में मूर्ति बनाएंगे और अकेले में बनाएंगे कोई उनको बनाते हुए नहीं देख सकता उनकी शर्त मान ली गई लोगों को आरी छैनी हथोड़ की आवाजे आती र राजा को इसकी सूचना दी अंदर से कोई आवाज नहीं सुनाई दे रही थी तो राजा को भी ऐसा ही लगा सभी शर्तों और चेतावनियों को दरकिनार करते हुए राजा ने कमरे का दर्वाज़क खोलने का आदेश दिया जैसे ही कमरा खोला गया तो बुड़ा व्यक्ति विद्यमान कर इन्हीं अधूरी मूतियों को इस्थापित कर दिया तब से लेकर आज तक तीनों भाई ऺहन इसी रूप में विध्यमान है वर्तमान में जो मंदिर है वो सातवी सधी में बनाया गया था हालाकि इस मंदिर का निरमान इसा पूर्व दो में भी हुआ था यहा इसी वीडियो में हमने जगनात के दस रहस्यों के बारे में बताया था उसे अवश्य देखें भगवान जगनात के अस्तित्व और इतिहास को जान कर आपको कैसा लगा कमेंट में जय जगनात लिख कर अपने विचार लिखें चैनल को यदि सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपिया सब्सक्राइब करके बिल नोटिफिकेशन को आउन करके एक्टिवेट कर ले ताकि आने वाले सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें जाए शंकर